भजन सहिता अद्याई 103 हे मेरे मन, यहुआ को धन्य कह, और जो कुछ उसमें है, वह उसके पवित्र नाम को धन्य कह. हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह, उसके किसी उपकार को न भूलना, वही तो तेरे सब अधर्म को उप्षमा करता और तेरे सब रोगों को चंगा करता है, वही तो तेरे प्रान को नाश होने से बचा लेता है, और तेरे सिर पर करुना और दया का मुकुट बानता है, वही तो त तमपदार्थों से तुरुप्त करता है, जिससे तेरी जवानी उकाप की नाई नई हो जाती है। यहोवा सब पीसे हुऊं के लिए धर्म और न्याय के काम करता है। उसने मुसा को अपनी गती और इस्राइलों पर अपने काम प्रगट किये। यहोवा दयालो और अनुग्रह कारी है। विलंब से कूप करने वाला और अती करुणा मैं है। वह सदा सरवदा वादविवाद करता न रहेगा, न उसका क्रोध सदा के लिए भढ़का रहेगा। उसने हमारे पापों के अनुसार हमसे व्यवार नहीं किया, और न हमारे अधर्मके कामों के अनुसार हमको बदला दिया। जैसे आकाश पुथ्वी के उपर उचा है, वैसे ही उसके करुणा उसके डर्वयों के उपर प्रबल है। उदेया चल, अस्ता चल से जितनी दूरी पर है, उसने हमारे अपरधों को हमसे उतनी ही दूर कर दिया है। जैसे पिता अपने बालकों पर दया करता है, वैसे ही यहोवा अपने डर्वयों पर दया करता है, क्योंकि वह हमारी सुष्टी जानता है, और उसको समरन रखता है कि मनुष्य मिट्टी ही है, मनुष्य की आयू घास के समान होती है, वह मैदान के फूली की नाई फूलता है, जो पवन लगते ही ठार नहीं सकता, और न वह अपने स्थान में फिर मिलता है, परंतु यहवा की करुना उसके डर्वयों पर युग युग और उसका धर्म उनके नाती पोतों पर भी प्रगट होता रहता है, अर्थात उन पर जो उसकी वाचा का पालन करते और उसके उपदेशों को स्मरन करके उन पर चलते है, यहवा ने तो अपना सिहासन स्वर्ग में स्थीर किया है, और उसका राज्य पूरी सुरुष्टी पर है, हे यहवा के दू उसको धन्य कहो, हे यहवा की सारी सुरुष्टी, उसके राज्य के सब स्थानों में उसको धन्य कहो, हे मेरे मन, तू यहवा को धन्य कहा,